नमस्कार, मैं हूं आपके साथ पूजा दुबे। आप देख रहे हैं MP भारत। बुलेटिन की शुरुआत करेंगे, लेकिन सबसे पहले एक नजर हेडलाइंस की ओर। 28 सीटों पर उपचुनाव की मतगणना से पहले मुलाकातों के जरिए अपनी अपनी पार्टियों को मजबूत करने का दौर जारी। आरोप प्रत्यारोपों का दौर जारी। चुनाव मतगणना के पहले कमलनाथ ने भाजपा पर लगाया बड़ा आरोप। वोटिंग में गड़बड़ी के बाद अब मतगणना में गड़बड़ी की आशंका, जिसे लेकर कांग्रेस के पांच वरिष्ठ नेता ने लिखा चुनाव आयोग को पत्र। भोपाल में दौड़ रही रेड बसों की जिम्मेदारी अब आम जनता के हाथ, बसों की रेटिंग अब तय करेगी जनता। महाकाल के दर्शन करने पहुंचे फ्रांस के राजदूत, मंदिर समिति ने लेनिन को बाबा महाकाल की तस्वीर भेंट की। चलिए अब नजर डालते हैं खबरें विस्तार से। प्रदेश में हुए 28 सीटों पर उपचुनाव की मतगणना अब 10 नवंबर को होनी है, जिसे लेकर सभी पार्टियां, चाहे कांग्रेस हो या भाजपा, दोनों ही पार्टियों ने अन्य निर्दलीय पार्टियों के विधायकों को साधना शुरू कर दिया है। मुलाकातों के जरिए अपनी अपनी पार्टियों को मजबूत करने का दौर जारी है। इसी बीच बीजेपी चुनाव प्रबंधन समिति के संयोजक भूपेंद्र सिंह से कुछ निर्दलीय दल और अन्य दलों के विधायकों ने मुलाकात की, जिस पर तीखी प्रतिक्रिया देते हुए कांग्रेस के वरिष्ठ नेता सज्जन सिंह वर्मा ने भाजपा की तुलना अंग्रेजों से की। उनका कहना है कि भाजपा ने इस समय अंग्रेजों का रूप धारण कर लिया है, फूट डालो और राज करो।
बीजेपी ने इसलिए जान करके इन बसपा सपा निर्दलीय विधायकों को बुलाया कि कांग्रेस पे एक मानसिक दबाव बन सके। दूसरी बात, भाजपा समझ गई कि अब जो 28 विधानसभा के चुनाव के नतीजे आ रहे हैं, सारे के सारे कांग्रेस के पक्ष में जा रहे हैं, तो इन्हें प्रलोभन देने का जो सिलसिला है, जो षड्यंत्र पहले रचा वही फिर से उस षड्यंत्र का बड़ा रूप करने जा रहा है। देखिए, एक बात समझ लीजिए, भारतीय जनता पार्टी ने अपने विधायकों के लिए रिसोर्ट बुक कर लिए। अब कांग्रेस के विधायक तो जाने वाले नहीं हैं, बीजेपी के विधायक जरूर आने की संभावना है, तो उन्होंने रिसोर्ट अभी से बुक कर ली जहां बीजेपी के विधायकों को कैद रखा जाएगा। तो हम तो कॉन्फिडेंट हैं कि 28 के 28 चुनाव कांग्रेस जीत रही है, सपा बसपा और निर्दलीय हमारे साथ खड़े हुए मिलेंगे।
प्रदेश में चुनाव और प्रचार तो खत्म हो गए, लेकिन आरोपों का दौर लगातार जारी है। चुनाव मतगणना के पहले पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ ने भाजपा पर बड़ा आरोप लगाया है। उन्होंने कहा कि भाजपा ने अपनी हार सुनिश्चित देखते हुए सौदेबाजी और बोलियां लगाने की राजनीति फिर से शुरू कर दी है। साथ ही उन्होंने कहा कि उपचुनाव में कांग्रेस की जीत और भाजपा की हार निश्चित है, जिसको लेकर भाजपा के लोग उनके संपर्क करके तरह-तरह के प्रलोभन भी दे रहे हैं।
उपचुनावों में मध्य प्रदेश के मतदाताओं ने 28 सीटों में खुलकर सच्चाई का साथ दिया है और भारतीय जनता पार्टी को ये एहसास हो रहा है, ये एहसास हो रहा है कि वह चुनाव बुरी तरह हारने वाले हैं और मध्य प्रदेश के इस फैसले को कैसे स्वीकार करें, उन्होंने जो उपाय ढूंढा है कि फिर से सौदेबाजी करें। मेरे कई विधायकों से चर्चा हुई है, कई विधायकों और स्वतंत्र विधायकों ने मुझे सूचना दी है कि किस प्रकार से उन्हें विभिन्न प्रकार के प्रलोभन दिए जा रहे हैं कि सौदा हो जाए और फिर से बोली बोल के अपनी संख्या बनाएँ। मैं भारतीय जनता पार्टी को साफ और स्पष्ट बताना चाहता हूं कि मध्य प्रदेश की जनता ये ऐसी सरकार जो प्रदेश को कलंकित करती है कभी स्वीकार नहीं करेगी और जनता और कांग्रेस मिलकर इसका सामना करेगी।
सूबे में 28 विधानसभा सीटों पर हुए उपचुनाव के बाद से कांग्रेस वोटिंग में गड़बड़ी का आरोप तो लगा ही रही थी, अब मतगणना में गड़बड़ी की आशंका भी जताई जा रही है। इसे लेकर कांग्रेस के पाँच वरिष्ठ नेता कपिल सिब्बल, दिग्विजय सिंह, विवेक तंखा, मुकुल वासनिक और वरुण के चोपड़ा ने चुनाव आयोग को पत्र लिखा। 35 पन्ने के पत्र में कांग्रेस ने चुनाव आयोग से मांग की है कि मतगणना स्थल पर उपस्थित रहे अधिकारी और कर्मचारियों के मोबाइल पर पूर्ण रूप से प्रतिबंध लगाया जाए। इसके साथ साथ कांग्रेस ने यह भी कहा कि डाक मतपत्र और ईवीएम की सुरक्षा पर कड़ी निगरानी रखी जाए, साथ ही मतगणना की लाइव रिकॉर्डिंग भी की जाए। कांग्रेस प्रत्याशी पंकज उपाध्याय को हाईकोर्ट की ग्वालियर बेंच से झटका लगा है। कोर्ट ने पंकज उपाध्याय की रिपोलिंग की मांग को खारिज कर दिया है। दरअसल कांग्रेस प्रत्याशी पंकज उपाध्याय ने हाईकोर्ट में याचिका दायर की थी, जिसमें उन्होंने आरोप लगाए थे कि जौरा विधानसभा केंद्र में 16 मतदान केंद्रों पर गड़बड़ी हुई थी। वहीं उन्होंने आरोप लगाया है कि 3 नवंबर को हुए मतदान में इन केंद्रों पर बूथ कैप्चरिंग की गई और ये घटना वहाँ लगे सीसीटीवी कैमरे में रिकॉर्ड भी हुई है। 16 मतदान केंद्रों पर बूथ कैप्चरिंग का आरोप लगाते हुए उन्होंने पुनः मतदान की मांग की थी, जिस याचिका को हाईकोर्ट की ग्वालियर बेंच ने खारिज कर दिया। गौरतलब है कि सूबे में 3 नवंबर को 28 विधानसभा सीटों पर उपचुनाव हुआ था, जिसका परिणाम 10 नवंबर को घोषित किया जाएगा। सूबे की 28 विधानसभा सीटों पर उपचुनाव के नतीजों के बाद की स्थिति को लेकर बीजेपी और कांग्रेस दोनों ही पार्टियाँ सक्रिय हैं और ताबड़तोड़ मुलाकातों और बैठकों का दौर चर्चा में है। दोनों ही पार्टियाँ किसी भी हाल में चुनाव को जीतना चाहती है और कोई भी ऐसा मौका नहीं छोड़ना चाहती जिससे कुर्सी उनके हाथ से खिसक जाए। खबर है कि कांग्रेस ने मतगणना के अगले ही दिन विधायक दल की बैठक बुलाई है। इसमें सभी नेताओं को भोपाल बुलाया गया है। बताया जा रहा है कि कांग्रेस ने गठबंधन वाले सपा, बसपा और निर्दलीय विधायकों को भी न्योता भेजा है। 11 नवंबर को शाम 6 बजे कांग्रेस विधायक दल की बैठक होगी।
पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ विधायकों के साथ बैठक करेंगे और आगे की रणनीति तय करेंगे। एक तो कोरोना काल और उस पर चीन से चल रही टसल का असर राजधानी के बाजारों में देखने को मिल रहा है। इस बार तस्वीर पिछले साल से काफी ज्यादा उलट है। बाजारों में चाइनीज लाइट और सजावटी सामान बहुत कम दिखाई दे रहे हैं। पिछली बार तक व्यापारी 70 फीसदी तक चाइनीज आइटम मंगाते थे, लेकिन इस बार ये 23 फीसदी ही रह गया है। इसमें से भी अधिकांश व्यापारियों के पास पिछले साल का बचा हुआ स्टॉक है। लाइटों और सजावटी सामानों से जुड़े व्यापारियों का कहना है कि इस बार देसी लाइटें और सजावटी सामान की ही बिक्री ज्यादा हो रही है। चाइनीज लाइटें और झालरों का कोई ऑर्डर नहीं मिला है, यानी इस बार देसी रोशनी से दिवाली जगमग होगी। फ्रांस के राजदूत इमैनुअल लेनिन निजी दौरे पर इंदौर पहुंचे। शनिवार सुबह वो बाबा महाकाल का आशीर्वाद लेने उज्जैन पहुंचे। यहां पर उन्होंने बाबा महाकाल के दर्शन किए और बाबा से आशीर्वाद लिया। महाकालेश्वर मंदिर समिति ने लेनिन को बाबा महाकाल की तस्वीर भेंट की। लेनिन भारी सुरक्षा और गोपनीय तरीके से उज्जैन पहुंचे और महाकाल दर्शन के बाद रामघाट और इंदौर रोड स्थित प्राचीन शनि मंदिर में भी दर्शन किया। इसके बाद वो यहां से इंदौर के लिए रवाना हो गए। राजधानी भोपाल में दौड़ रही रेड बसों की जिम्मेदारी अब आम जनता को मिलने जा रही है, यानी आम जनता रेड बसों की सर्विस को अपनी रेटिंग के जरिए सुधारने का काम कर सकेगी। इस रेटिंग के लिए क्यूआर कोड और ऐप की मदद से लोग रेटिंग कर सकेंगे। रेटिंग में बस की टाइमिंग, बस चालक और परिचालक का व्यवहार, साफ सफाई सभी को ध्यान में रखा जाएगा। जो रेटिंग आम जनता करेगी फिर उसी के ही आधार पर बसों में सुधार किया जाएगा। अगले हफ्ते तक शहर में यह अभियान शुरू हो जाएगा। इस अभियान में केवल जनता बसों को रेटिंग ही नहीं देगी, बल्कि यातायात नियमों से संबंधित बुकलेट भी जनता को बांटी जाएंगी। एमपी भारत बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। तमाम खबरों के लिए देखते रहिए एमपी भारत। नमस्कार।